नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूँ आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं पाँच मिनट में पच्चीस खबरों पर। किसान संगठनों द्वारा देशव्यापी रेल रोको अभियान चलाया जा रहा है। कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों के आंदोलन को तीन महीने हो गए हैं। देश में दोपहर बारह बजे से शाम चार बजे तक यह अभियान चलाया जाएगा। और वहीं केरल विधानसभा चुनाव से पहले राज्य में हलचल शुरू हो गई है। मेट्रो मैन के नाम से मशहूर ई श्रीधरन चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए हैं। बंगाल की ममता सरकार में मंत्री जाकिर हुसैन पर मुर्शिदाबाद जिले में पेट्रोल बम से हमला हुआ है, जिसके बाद आनन फानन में उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। फिलहाल पुलिस मामले की जाँच कर रही है। उत्तर प्रदेश के उन्नाव में एक खेत में दो नाबालिग लड़कियों के शव मिलने से हड़कंप मच गया है। पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। भारत में कोरोना के मामलों में जहाँ कमी आ रही है, वहीं महाराष्ट्र के आंकड़े चिंताजनक बने हुए हैं। मुंबई में पिछले 24 घंटे की बात करते हैं तो संक्रमण के 721 नए मामले दर्ज किए गए। लद्दाख में भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के अनुसार रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता तीन दशमलव सात मापी गई। फिलहाल किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं। आम आदमी के लिए कोरोना का टीका इस साल बाजार में उपलब्ध होगा। दिल्ली एम्स के निर्देशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने कहा है कि साल के अंत तक बाजार में भारतीय को कोरोना टीका मिल जाएगा, जिसे कोई भी व्यक्ति खरीद कर लगवा सकता है। जौनपुर में थाने में बंद एक चोर रात लगभग नौ बजे पुलिस को चकमा देकर फरार हो गया, जिसके बाद प्रशासन में हड़कंप मच गया है। पुलिस लगातार तलाश कर रही है चोर की। और वहीं रोहतक के जाट कॉलेज हत्याकांड में मरने वालों की संख्या अब छह हो गई है। मनोज और साक्षी के तीन साल के मासूम बेटे सरताज ने भी वारदात के चार दिन बाद पीजीआई रोहतक में दम तोड़ दिया है। सरताज के सिर में गोली लगी थी। लुधियाना में दोस्त से कुकर्म करने पर एक युवक ने इलाके में स्थित झुग्गियों में रहने वाले मोतीलाल को साथी के साथ मिलकर मौत के घाट उतार दिया है। पुलिस ने शख्स को गिरफ्तार किया। चंडीगढ़ में महिला कांग्रेस अध्यक्ष दीपा दुबे पर उनके आवास पर देर रात ताबड़तोड़ पाँच गोलियाँ बरसाकर बदमाशों ने उन्हें मारने की कोशिश की है। वारदात को अंजाम देकर बदमाश मौके से फरार हो गया है। पुलिस जांच कर रही है। हरियाणा के करनाल में तीन भाइयों के शव मिलने से हड़कंप मच गया है। परिजनों ने हत्या की आशंका जताई है, लेकिन पुलिस का कहना है कि किसी अज्ञात वाहन की चपेट में आने से तीनों की मौत हो गई है। फिलहाल पुलिस मामले की तफ्तीश कर रही है। और वहीं जम्मू के सतवारी एयरफोर्स स्टेशन पर तैनात एक विंग कमांडर पर महिला स्क्वाड्रन लीडर ने छेड़छाड़ के आरोप में केस दर्ज करवाया है। पुलिस थाने के एसएचओ निशांत गुप्ता ने कहा है कि मामले की जांच की जा रही है। फिलहाल अधिकारी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। यूपी में हरदोई में संपत्ति के विवाद में छोटे भाई ने बड़े भाई को मां की जलती चिता में फेंक दिया। इससे वहाँ अफरा तफरी मच गई है। झुलसे बड़े भाई को आनन फानन में स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया है, जबकि आरोपी छोटा भाई मौके से फरार।
कानपुर में यातायात पुलिसकर्मी के बंद मकान का ताला तोड़कर चोरों ने नकदी और जेवरात पर हाथ साफ कर दिया है। पीड़ित ने घटना की जानकारी पुलिस को दी है। पुलिस चोरों की तलाश में जुटी। और वहीं रोहतक में होटल में सो रहे युवक को हथियारबंद युवकों ने गोली मारकर हत्या कर दी है। फरार हो गए हैं। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। फिलहाल पुलिस युवकों की तलाश कर रही है। हरिद्वार में टीवी सीरियल में रोल दिलाने के नाम पर एक आरोपी ने कक्षा ग्यारहवीं की नाबालिग छात्रा के साथ दुष्कर्म की कोशिश की है। पीड़िता की सूचना पर पुलिस ने आरोपी को एक होटल से गिरफ्तार किया। वाराणसी में राइफल दिखाकर घुड़की देने के दौरान गोली चल गई है। राइफल से निकली गोली के छर्रे अपार्टमेंट के सिक्योरिटी गार्ड के दोनों पैर में जा लगे। पुलिस ने राइफल को कब्जे में लेकर दो लोगों को हिरासत में लिया। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में पुलिस ने दो युवकों से तीन तेंदुओं की खालें बरामद की है। पुलिस ने मामला दर्ज किया है, इन्हें गिरफ्तार किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इनकी कीमत करीब 10 लाख रुपए से अधिक है। और वहीं हरियाणा के पानीपत में पेड़ से लटका एक युवक का शव मिला है। ग्रामीणों की सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। ग्रामीणों से पूछताछ की जा रही है। मिर्जापुर में बदमाशों ने वृद्ध की हथौड़ा से सिर पर वार करके उसको मौत के घाट उतार दिया है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। बदमाशों की तलाश की जा रही है। राजस्थान के अलवर जिले में हुई हत्या के मामले को पुलिस ने सुलझा लिया है। शख्स की हत्या के आरोप में पुलिस ने महिला और उसके प्रेमी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पुलिस का कहना है कि इस वारदात को अवैध संबंधों के चक्कर में अंजाम दिया गया था। जैकलीन तीन साल में प्रियंका को दो करोड़ चवालीस लाख आठ हजार रुपए बतौर रेंट देने वाली है। वह तीन साल के बाद भी प्रियंका के इस अपार्टमेंट में रहती है या शिफ्ट कर जाती है, ये बात अभी साफ नहीं की गई है। कोरोना काल की वजह से इंडस्ट्री को काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है और अब जब स्थिति फिर से नॉर्मल होती दिख रही है, उस समय भी मेकर्स की टेंशन कम नहीं हुई है। अब इतनी सारी फिल्में एक साथ रिलीज होनी है कि अच्छी डेट मिलना टेढ़ी खीर साबित हो रहा है। उन्नाव की घटना के बाद सोशल मीडिया पर बॉलीवुड का एक तबका एक्टिव हो गया है। स्वरा भास्कर से लेकर ऋचा चड्ढा तक कई सेलेब्स ने इस घटना की कठोर शब्दों में निंदा की। फिलहाल पाँच मिनट पच्चीस खबरों में सिर्फ इतना ही। बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।